नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का कानूनी ज्ञान चैनल। दर्शकों, आज के वीडियो में हम जानकारी प्राप्त करने वाले हैं कि तहसीलदार महोदय के आदेश के विरुद्ध क्या कार्रवाई की जा सकती है। तो देखिए दर्शकों, पहले सबसे पहले हम इस बात को समझ लेते हैं कि तहसीलदार महोदय के द्वारा कितने प्रकार के आदेश पारित किए जाते हैं। तो देखिए, तहसीलदार महोदय के द्वारा किसी भी प्रकरण में दो प्रकार के आदेश पारित किए जाते हैं। एक आदेश होता है अंतरिम आदेश और दूसरा होता है अंतिम आदेश। इन दोनों आदेश के बारे में इस वीडियो में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को आप फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए दर्शकों, यदि किसी न्यायालय के द्वारा किसी भी प्रकरण में कोई आदेश पारित किया गया है लेकिन उस आदेश से उस प्रकरण का पूर्णतः निराकरण नहीं हुआ है, अर्थात उसका अंतरिम निराकरण हुआ है, अर्थात वह प्रकरण उस न्यायालय में उस आदेश के पश्चात भी प्रचलन में रहता है, अर्थात चलता रहता है, तो ऐसे आदेश को अंतरिम आदेश कहा जाता है। तो आइए समझ लेते हैं कि अंतरिम आदेश किस प्रकार के हो सकते हैं। जैसे किसी व्यक्ति के द्वारा नामांतरण के लिए आवेदन पत्र प्रस्तुत किया गया, मान लीजिए वह रजिस्ट्री का नामांतरण है या फोर्थ नामांतरण है, अर्थात किसी खातेदार की मृत्यु के बाद में होने वाला नामांतरण है या किसी भी प्रकार का नामांतरण प्रकरण पेश किया, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि उस नामांतरण प्रकरण में यदि आ, किसी व्यक्ति के द्वारा किसी प्रकार की कोई आपत्ति प्रस्तुत की जाती है तो ऐसी स्थिति में उस आपत्ति को यदि तहसीलदार महोदय के द्वारा या नायब तहसीलदार महोदय के द्वारा निरस्त कर दिया जाता है तो इस प्रकार का जो आदेश होता है उसे हम अंतरिम आदेश कहते हैं। या फिर हम ये कह लेते हैं कि यदि कोई प्रकरण तहसीलदार महोदय के समक्ष या नायब तहसीलदार महोदय के समक्ष कोई प्रकरण विचाराधीन है और उस प्रकरण में यदि किसी व्यक्ति के द्वारा ये कहा जाता है कि मुझे इसमें साक्ष्य प्रस्तुत करनी है और इस प्रकार का जो है आवेदन पत्र उस व्यक्ति के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, लेकिन उस आवेदन पत्र को तहसीलदार महोदय के द्वारा निरस्त कर दिया जाता है। या दर्शकों, हम ये समझ लेते हैं कि यदि कोई प्रकरण विचाराधीन है और उस प्रकरण में किसी व्यक्ति को अपनी साक्ष्य प्रस्तुत करनी है और साक्ष्य प्रस्तुत करने के लिए वह एक बार समय लेता है, दो बार समय लेता है और तीसरी बार वापस समय लेने के लिए उपस्थित होता है, लेकिन तहसीलदार महोदय के द्वारा उस प्रकरण में उस व्यक्ति को साक्ष्य का अवसर नहीं दिया जाता है, अर्थात उसे ये कहा जाता है कि अब आपको पहले भी दो अवसर प्रदान कर दिए गए हैं और अब हम आपको तीसरा अवसर दे आपको दिया था, लेकिन तीसरे अवसर पर भी आपने कोई साक्ष्य प्रस्तुत नहीं किए, इसलिए आपका साक्ष्य का अवसर इसमें समाप्त किया जाता है। या फिर जैसे कि आपने धारा 250 का केस लगाया और उसमें आपने यह रिलीफ मांगी, अर्थात इस प्रकार की सहायता आपने मांगी कि प्रकरण के निराकरण से पूर्व आपको उस भूमि का कब्जा दिलाया जाए और यदि उस इस प्रकार की सहायता जो है न्यायालय ने आपको प्रदान नहीं की तो इस आदेश के विरुद्ध भी आप पुनरीक्षण याचिका लगा सकते हैं। या फिर आपने जो है अपने खेत का रास्ता मांगा और खेत का रास्ता मांगने के लिए आपने धारा 131 का आवेदन लगाया, लेकिन आपने यह भी साथ में रिलीफ मांगी अर्थात सहायता मांगी कि प्रकरण के निराकरण में काफ़ी समय लगने की संभावना है और ऐसी स्थिति में आपको अंतरिम आदेश के माध्यम से वैकल्पिक मार्ग उपलब्ध करवाया जाए। और इस प्रकार का आदेश जो है उस प्रकरण में पारित कर दिया जाता है कि आपको जो है अंतरिम आदेश के माध्यम से वैकल्पिक मार्ग प्रदान नहीं किया जाता है, तो इस आदेश के विरुद्ध भी आप पुनरीक्षण याचिका लगा सकते हैं। या फिर आपने किसी प्रकार की कोई आपत्ति प्रस्तुत की किसी भी प्रकरण में और आपकी आपत्ति जो है उसको अमान्य कर दिया गया और जो है अंतरिम आदेश पारित कर आपकी आपत्ति निरस्त कर दी गई। तो दर्शकों, कुल मिला के हम इस प्रकार से समझ लेते हैं कि प्रकरण में कोई आदेश पारित हुआ है लेकिन उस आदेश से उस प्रकरण का अंतिम फैसला नहीं हुआ है। या हम ये कह सकते हैं कि प्रकरण में कोई आदेश तो हुआ है, हमारी बात को नहीं माना है उस आदेश में, लेकिन उस बात को नहीं मानने से और उस आदेश के पारित करने से उस प्रकरण का अंतिम निराकरण नहीं हुआ है। या फिर हम ये कह लेते हैं कि उस आदेश के करने से वह प्रकरण जो है वह उस न्यायालय में समाप्त नहीं हुआ है, अर्थात वह प्रकरण उस अंतरिम आदेश के पारित करने के बाद में भी उस न्यायालय में विचाराधीन है। तो इसका मतलब यह है कि उस प्रकरण में अंतरिम आदेश पारित किया गया है। अब इस प्रकार का जो अंतरिम आदेश होता है उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की जा सकती है? तो देखिए दर्शकों, अंतरिम आदेश जो पारित होता है उसके विरुद्ध जो है पुनरीक्षण प्रस्तुत की जा सकती है। पुनरीक्षण जो प्रस्तुत होती है दर्शकों, वह होती है कलेक्टर महोदय के समक्ष प्रस्तुत की जा सकती है। यदि आदेश जो है वह तहसीलदार महोदय के द्वारा या नायब तहसीलदार महोदय के द्वारा पारित किया गया है। साथ ही साथ अब हम ये समझ लेते हैं कि अंतिम आदेश किसे कहा जाता है और अंतिम आदेश के विरुद्ध क्या कार्रवाई की जा सकती है। तो जैसा कि दर्शकों हमने पहले समझा कि यदि प्रकरण का अंतिम निराकरण नहीं हुआ है और प्रकरण उस आदेश के पारित होने के बाद भी, जैसे कि मैंने बताया कि यदि कोई आपत्ति निरस्त कर दी जाती है लेकिन आपत्ति निरस्त होने के बाद में भी प्रकरण पूरा समाप्त नहीं हुआ है, तो प्रकरण में जब अंतिम आदेश पारित किया जाएगा तो उस अंतिम आदेश के विरुद्ध आप क्या कार्रवाई कर सकते हो। तो देखिए, उस अंतिम आदेश के विरुद्ध आप प्रकरण की सर्टिफाइड कॉपी लेकर, अर्थात उस आदेश की जो अंतिम आदेश हुआ है उस अंतिम आदेश की सर्टिफाइड कॉपी लेकर के आप एसडीओ महोदय के समक्ष धारा 44 के तहत अपील पेश कर सकते हैं। एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि यदि किसी व्यक्ति के द्वारा किसी प्रकरण में आपत्ति प्रस्तुत की गई और उस आपत्ति के माध्यम से उस प्रकरण को जो है निराकृत कर दिया गया, अर्थात उस प्रकरण उस आपत्ति के माध्यम से ही उस प्रकरण को निरस्त कर दिया, तो ऐसी स्थिति में उस आदेश के विरुद्ध जो है वह पुनरीक्षण नहीं होगी बल्कि उसके विरुद्ध अपील होगी। क्योंकि यहाँ पर जैसा कि मैंने पहले बताया कि प्रकरण में यदि अंतिम आदेश पारित हुआ है, अर्थात उस आदेश के बाद में उस प्रकरण को ख़त्म कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है, उसका निराकरण कर दिया गया है, तो ऐसे आदेश को अंतिम आदेश कहा जाता है, चाहे वह आपत्ति के माध्यम से हुआ हो या उस प्रकरण का निराकरण जो है वह गुण दोषों के आधार पर, अर्थात संपूर्ण साक्ष्य एकत्रित करने के बाद में, दोनों पक्षों की सुनवाई करने के बाद में उसका निराकरण किया गया हो। अर्थात यदि वह प्रकरण उस न्यायालय में पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है तो इस प्रकार के आदेश को अंतिम आदेश कहा जाता है। और अंतिम आदेश के विरुद्ध जो है वह अपील पेश होती है, वह मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा चौवालीस अर्थात 44 के तहत प्रस्तुत होती है। और अपील और पुनरीक्षण जो दोनों प्रस्तुत होती है, दोनों की समयावधि जो है वह 45 दिवस की रहती है। अर्थात आदेश पारित होने की तारीख से या आदेश की जानकारी से 45 दिवस के भीतर आपको पुनरीक्षण याचिका या आपको अपील प्रस्तुत करना रहती है। तो दर्शकों, मैं विश्वास रखता हूं कि आज की दी गई जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण रही होगी। यदि आपको अच्छी लगी हो तो आप कमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।